नमस्कार, आप देख रहे हैं Uttar Pradesh Times में आपके साथ दिति शर्मा। 15 अगस्त यानी जश्न ए आजादी का दिन, यही वो दिन है जब साल उन्नीस को देश अंग्रेजों की गुलामी से आजाद हुआ था। तभी से स्वतंत्रता दिवस देश भर में बड़े ही हर्षोल्लास के साथ मनाया जाता है। आज भारत एक आजाद देश है, लेकिन इसकी कीमत बहुत लोगों ने अपनी जान देकर चुकाई है। शायद ही देश का कोई ऐसा कोना होगा जहां से मुल्क की आजादी के लिए आवाज ना उठी हो, या फिर जहां की सड़कों पर आजादी के मतवालों का खून ना बहा हो। हर कदम पर आपको ऐसे निशान आज भी मिल जाएंगे जो देश की आजादी और उस पर मर मिटने वालों की कहानी बयां करते हैं। आज जब भी 15 अगस्त या फिर 26 जनवरी का दिन आता है तो हर जगह शान से Tiranga लहराया जाता है। लेकिन सोचिए वह दिन कितना खास रहा होगा जब पहली बार आजाद भारत की सरजमी पर Tiranga फहराया गया होगा। क्या आप जानते हैं कि वह Tiranga अब कहां है? बता दें कि Chennai के राष्ट्रीय धरोहर Fort St. George संग्रहालय में आज भी वह Tiranga सुरक्षित रखा हुआ है जो 15 अगस्त उन्नीस के दिन फहराया गया था। 12 फीट लंबा और 8 फीट चौड़ा यह झंडा शुद्ध रेशम से बना है। यह भारत का एकमात्र झंडा है जो उन्नीस में फहराया गया था। स्वतंत्रता दिवस के इस खास मौके पर गलियों मोहल्लों से लेकर स्कूल कॉलेजों, शिक्षण संस्थानों में Tiranga फहराया जाता है। बच्चे हो या बड़े, इस दिन आजादी के जश्न में डूबे नजर आते हैं। पर क्या आप जानते हैं कि आखिर Tiranga फहराने के क्या नियम हैं? सिर्फ झंडा फहराना ही नहीं बल्कि उसे वापस रखने को लेकर भी नियम बनाए गए हैं। यूं ही जैसे तैसे झंडे को नहीं रख दिया जाता है। इसके अलावा अगर Tiranga कटफट जाए तो उसको लेकर भी नियम है। आइए जानते हैं इन जरूरी नियमों के बारे में। Tiranga खादी, सूती या सिल्क का बना होना चाहिए। ये Tiranga हाथ से काता हुआ या बुना हुआ भी हो सकता है। झंडे में केसरिया रंग को नीचे की तरफ करके फहराया नहीं जा सकता। पहले Tiranga सिर्फ सूर्योदय से लेकर सूर्यास्त के बीच ही फहराया जा सकता था, लेकिन रात में भी झंडा फहराने की अनुमति है। झंडे को जमीन पर कभी भी नहीं रखा जाना चाहिए। जब तक सरकारी आदेश न दिया गया हो, झंडे को आधा झुकाकर नहीं फहराया जा सकता है। किसी भी तरह से झंडे को नुकसान नहीं पहुंचाया जा सकता है। अगर कोई झंडे को जलाने या अन्य किसी तरीके से उसे नुकसान पहुंचाने या मौखिक या शाब्दिक रूप से तिरंगे का अपमान करता है तो उसे तीन साल की जेल या जुर्माना या फिर दोनों हो सकते हैं। तिरंगे झंडे के कमर्शियल इस्तेमाल की इजाजत नहीं है और ना ही किसी को सलामी देने के लिए तिरंगे को झुकाया जा सकता है।
अगर कोई व्यक्ति किसी के आगे तिरंगे को झुकाता है या उसका कपड़ा बनाकर पहनता है, किसी भी तरह की मूर्ति में लपेटता है या किसी व्यक्ति के शव के ऊपर झंडे को डाल देता है तो इसे तिरंगे का अपमान माना जाता है। लेकिन शहीद आर्म्ड फोर्सेस के जवानों को इसमें छूट मिली हुई है। वहीं अगर Tiranga अगर कहीं से कट या फट जाता है, उसे फहराने लायक नहीं रहता, तो उसे यूं ही नहीं कहीं भी फेंका नहीं जाना चाहिए, बल्कि इसके लिए भी एक नियम है। भारतीय झंडा संहिता के मुताबिक कटे फटे तिरंगे को दफना देना चाहिए या फिर उसे एकांत में कहीं जलाकर नष्ट कर देना चाहिए। इसमें इस बात का ध्यान रखना जरूरी है कि तिरंगे का किसी भी तरह से अपमान ना हो। देश विदेश की तमाम बड़ी खबरों से जुड़े रहने के लिए देखते रहिए Uttar Pradesh Times. धन्यवाद।
हम हैं देश के दिल उत्तर प्रदेश की धड़कन, Uttar Pradesh Times.